नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है प्रोसेंजीत और आप लोग देख रहे हैं टेक हेल्प दोस्तो आज हम इस सर्कुट को बनाना सीखेंगे ये एक 220 बोल्ट और LED टेस्टर सर्कुट है तो चलिए सुन करते हैं और इस सर्कुट को बनाना सीख लेते हैं दोस्तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना परेगा 421N4000 साथ डायोड उसके बाद ये चार डायोड से हम एक ब्रिज रेक्टिफायर ऐसे बना लेंगे अब हमें लेना परेगा एक 100 के रेजिस्टार उसके बाद इस 100 के रेजिस्टार को हम रेक्टिफायर के इस स्पिंग के साथ ऐसे सोटा कर देंगे अब हमें लेना परेगा और एक 100 के रेजिस्टार उसके बाद इस 100 के रेजिस्टार को हम रेक्टिफायर के इस स्पिंग के साथ ऐसे सोटा कर देंगे अब हमें लेना परेगा एक रेट कलर का एलेडी बल्प उसके बाद इस रेड एलेडी का positive पीन हम इस 100 के रेजिस्टार के इस पीन के साथ और negative पीन हम इस 100 के रेजिस्टार के इस पीन के साथ ऐसे सोटा कर देंगे अब नमें लेना परेगा एक green color का LED bulb, उसके बाद इस green LED का positive pin हम rectifier के positive pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे. अब हमें लेना परेगा दो पीस माल्टि मीटर का कॉट, उसके बाद negative को हम rectifier के negative pin के साथ और positive को हम इस green LED के negative pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे. तो दोस्तों ये छोटा सा सर्कित तैयार हो चुका है, तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं. कर देखते हैं. तो दोस्तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से इस सर्कित को अपने घर पे बना सकते हैं तो दोस्तो आज इतना ही आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियाल में तब तक के लिए बाई फ्रेंड्स एंड थैंक्स पॉर वाचिंग